प्रश्कार आप देख रहे हैं बिहारी नियूज मैं हूँ आपके साथ राज मुहंतिवारी बड़ी खबर आ रही है बिहार में लगे लॉकडाउन के बीच बिहार सरकार ने फिर से बसों की जो परिचालन है उसे बहाल कर दिया है और इस संबंद में आदेश भी जारी कर दि गई है और यह कब से सुरू होगी तो यह 25 अगस्त से पूरे बिहार में बस सेवा सुरू हो जाएगी 24 अगस्त को परिवहन विभाग के मुक्य सचियू संजय कुमार अगरवाल की अध्यक्षता में क्राइस मेनेजमेंट ग्रूप की बैठक हुई थी इस बैठक में यह नि को सेवा पुड़े बिहार में बहाल होगी पहला बात तो यहीं है कि एक सीट एक सिध्धांत यानि एक सीट पर एक वैकती बैठेगा और कंटेनमेंट जोन में बस सेवा नहीं सुरू होगी अभी भी बस सेवा प्रतिबंदित रहेगी यानि उधर से बस नहीं गुज्रेग इसके अलावा कई और बातों का जिक्र इस आदेश में किया गया है वाहन मालिक के साथ ही चालक, कंड़क्टर, यात्री और जीला प्रशाषन को भी कई जिम्मेदारी दी गई है कि कोरोना संक्रमन के बीच में बसों का जो परिचालन हो वो कैसे हो और सुरक्षा के जो मानक है और जो नियम है बनाए गए है उसका पालन कैसे हो तो इस समंध में आपको मैं बता दूं कि वाहन मालिकों के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना जरूरी होगा और वाहन मालिकों को यह आवश्यक होगा कि जो नियम काईदे बनाए गए हैं और जो नियम बताए गए हैं इस आदेश में उसका वो पालन कराए अन्यता उनके उपर करवाई की जा सकती है तो एक नज़र डाल लेते हैं कि किन-किन बातों का जिक्र किया गया है इस आदेश में वहन माली को यह साफ हिदायत दी गई है कि वह प्रतेक ठीप के बाद पूरे बस को सेनिटाइज कराए औ इसके अलावा बसों में चड़ते और उतरते समय सोशन्ट लिस्टेंसिंग का पालन हो यह भी वहन माली की जिम्मेदारी है कि वह करवाए एक सीट पर एक ही यात्री बैठे और सीटों के अतरी किसी भी परकार की कोई यात्री अंदर मौजूद नहीं रहेगा यानि कि बस म सोबर और कंडक्टर के लिए क्या-क्या नीयम बनाए गया है क्या-क्या सर्थे उनने बताई गई तो वाहन में चड़ने से पूर्व यात्री यो के हातों को सेनिटाइजर से साफ करवाने की जिम्मेदारी वहां चाला के वह। के बाद उसकी सफाई हो इसका भी दियान उन्हें रखना होगा इसके अलावा यात्रियों द्वारा बस में चड़ने और उतरने के सम्मद में सोसल डिस्टेंसिंग बनाया रखा जा इसका भी अनुपालन वहां चला के हम कंड़क्टर को कराना होगा जीला परशाषन को भी सफाई समंदी प्रोटोकोल जो बना है उसका भी पालन हो और बसों में जो सीट के अनुसार बैठनी की चमता निर्धारित की गई है उसका भी पालन बस के ड्राइबर के द्वारा की जाए और इसके अलावा यह भी ध्यान रखना होगा जीला परशाषन को कि बसो में यात् डियों के बारे में यात्रीयों को क्या हिदायत दी गई है वो कैसे बसों में बैठने के समय अपने आपको संक्रमन से बचाइंगे और उनके लिए चठते समय जो मिलती है, रेलिंग पकरने के लिए उसका कोशिस करना होगा की कम से कम उप्योग करें इसके अलावा चठते और उतरते समय यात्रियों को सोशल डिस्टेंसिंग के जो कहा नियम है उसका पालम करना भी जरूरी करवाई की जाएगी इस तरह कई नियम और सर्तों के साथ बिहार में बस सेवा एक वार फिर से बहाल कर दी गई है बिहार की जनता के द्वारा लगतार या सवाल उठाया जा रहा था कि बिहार में बस सेवा क्यों नहीं शुरू की जा रही है तो लीजिए बस सेवा बिहार में 25 अगस से फिर से शुरू कर दी गई है अवागमन की जो आपकी समस्याय थी उसको देखते हुए बिहार सरकार ने बस सेवा को सुरू कर दिये तो इस बात का आप ख्याल रखें कि संक्रमन से बचते हुए ही आप अवागमन का जो सफर है उस दोरान आप अपनी सुरक्षा का पूरा ख्याल रखें ताकि बिहार में जो कोरोना अभी नियंतरन में आता नजर आ रहा है वो फिर से